दोस्तों, राजस्थान में चुनावों से पहले कई प्रकार के नेता अलग अलग दावे कर रहे हैं और कांग्रेस नेताओं का तो ये कहना है कि हमने जो योजनाएं चलाई हैं उसके आधार पर हम लोग रिपीट कर रहे हैं, हमारी सरकार बन रही है। योजनाओं की बात करें तो सबसे चर्चित इन दिनों राजस्थान में जो योजना है वो है निःशुल्क मोबाइल फोन जो महिलाओं को मिल रहे हैं और दूसरी अन्नपूर्णा फूड पैकेट। आज अन्नपूर्णा फूड पैकेट के अंदर जो मिर्ची मिलती है उस मिर्ची का हकीकत देखने के लिए, रियलिटी चेक करने के लिए हम एक गांव में आए हैं, एक घर में आए हैं। यहाँ पर दो प्रकार की मिर्ची है, मेरे सहयोगी आपको नजदीक से दिखाएंगे। एक ये मिर्ची जो सरकार ने दी है, एक ये मिर्ची जो घर में खाई जाती है। अब इस मिर्ची को हमने गाल के देखा तो यहाँ तो एकदम से जैसे लग रहा है, आ, अब मैं मेरे मुंह से नहीं, इन्हीं के मुंह से आपको सुनाऊंगा। और जो दूसरी मिर्ची है वो घर की जो साधारण मिर्ची होती है। दोनों मिर्चों का कलर देख लीजिए। बात तो पहले ये थी कि मिर्ची का कलर सही नहीं ऐसा है, बाकी मिर्ची खाने में अच्छी है। अब इनसे पूछते हैं कि इनको अच्छी लगी कि नहीं लगी। क्या बाबा मिर्ची अच्छी है?
भाई हमने तो थोड़ी सी गाल के देख ली, अब रेत है, ये मिर्च खाई तो आ, मर जाएगा, बिल्कुल ही कोई रोग लगेगा। ये
वो तो वो तो कह रहे हैं कि मिर्ची का कलर ऐसा है, बाकी खाने
कलर नहीं है। कलर मैंने तीनों आगला छितर भर लिया, मैंने मिर्ची खाई है। अब ये सौ ग्राम मिर्च नहीं उम्र निकली है, मैंने मिर्ची खाई है। ये ऐसी मिर्च नहीं, ये घर की मिर्ची पड़ी।
सरकार कह तो फ्री में दे रहे, ले क्यों रहे हो?
हाँ तो फ्री में आप भेज क्यों भेजो मत, जैसे हमारा कर्म होता वो ऐसे करेंगे तो वोट तो हमारे जैसे से उसको देंगे।
मिर्चियों में मोबाइल मोड कोई फर्क पड़ी को पड़े?
आप भाई देखो हमें फर्क पड़ेगा तो, तो देखेंगे, वो देख लेंगे, अपने आप दिल कह देगा। ये हम इतनी गर्मी के अंदर और हम गए हैं वहाँ लेने के लिए और वो भीड़ के अंदर लेके आए हैं और घर ला के देखे तो आपने देखो, आप मीडिया वाले यहाँ पहुँचे हो तो देखो यह मिर्ची है क्या, दूसरे मतलब और बैठे हैं आ, दस पंद्रह घरों के, उनको औरतों को पूछ ले कि ये सब्जी बनाते हैं, औरतों को पूछ ले कि ये मिर्ची है कि ये क्या है। और हमको तो ये मिर्ची लगती नहीं है, ईंटें पिसी हुई।
अब खैर पूरी बात हम करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं जो लोग सैंपल की बातें करते हैं, क्वालिटी की गुणवत्ता की बातें कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में क्या है देख लो। सैंपल में मशीनों में आपने पता नहीं कैसे इसको पास कर दिया, कैसे कर दी, लेकिन इससे अगर सब्जी बनाएंगे, जैसे हमने खुद ने यहाँ पर आकर के देखा और आप प्रैक्टिकल आकर के देखेंगे, गालेंगे, तब समझ में आएगा। सब्जी बनाकर खाने की तो दूर की बात, एक बार इसको देख लेते, आप ये कहेंगे ऐसा हम कैसे खाएं। जैसा बाबा ने कहा कि ये तो मिट्टी है, इसको कैसे सब्जी बनाएंगे। सत्तर साल से मैं मिर्ची खा रहा हूँ ये कह रहे हैं, लेकिन ऐसी मिर्ची हम लोग खाते हैं क्या? बहुत जल्द बड़ा खुलासा करेंगे। शुक्रिया।